हलो एवरिवान वेलकम बाक टो आर चैनल आज हम लोग बनाने वाले हैं केवसी स्टाइल क्रिस्पी फ्राइट चिकन यह डिश हम लोग घर पे बहुत यह आसानी से बना सकते हैं लेकिन इस रेसिपी में जो सबसे इंपोर्टन पार्ट है वो है मैरिनेशन का अगर आप लोग को ने केवसी स्टाइल चिकन कैसे बनाया है पहले हम लोग मैरिनेट करेंगे उसके लिए यहां पर मैं ले रही हूँ एक कटोरी दही उसी कॉंटिटी का मैं पानी भी आड़ करूंगी फिर हम लोग आड़ कर रहे हैं दो टेबल स्पून विनिगर काली मिर्श और थोड़ा सा जिंजर गालिक पेस्ट आड़ कर देंगे अब हम लोग इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा नमक एड़ कर देंगे हम लोग ने इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है अब हम लोग इसको मैरिनेट करने के लिए छोड़ देंगे अटलीस दोज से तीन घंटा मैंने चिकन को तीन घंटा मैरिनेट कर लिया था अब हम लोग चिकन को एक एक पीस लेक चिकन के उपर अच्छे से कट्स दे देंगे ताकि अब हम जब मसाला एड़ करेंगे इसमें तब मसाला एकदम अंदर तक जाएं को सिकन पर हम लोग उने अच्छे से कट्स दे दिया हैं अब हम लोग मसाले की प्रिपरेशन करेंगे मसालों में हम लोग ले रहे हैं ब्लैक पेपर जिंजर गालिक पेस्ट लाल मिर्च पाउडर यहां पर हम लोग कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर यूज नहीं कर रहे हैं तीखा वाला लाल मिर्च ही यूज कर रहे हैं हम लोग इसमें एक एक करके चिकन का पीज डाल देंगे और मसालो को अच्छे से चिकन के साथ मिक्स कर लेंगे मसालो को जो है हम लोग ने बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम लोग इसको छोड़ देंगे ओवरनाइट रेफ्रिजरेटर में ताकि मसाला एकदम अंदर तक जाए और हम लोगों का जो क्रिस्पी फ्राइट चिकन बनेगा वो एकदम जूसी बने हम लोग कोटिंग का प्रिपरेशन करेंगे उसके लिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ दो कब जितना मैदा उसमें थोरा सा सॉल्ट मिला रही हूँ लेकिन यह याद रखके हम लोग सॉल्ट आट करेंगे कि जब मैरिनेट किया था हम लोगोंने चिकन को तब भी हम लोगोंने सॉल्ट आट किया था तो कोटिंग में ज्यादा सॉल्ट नहीं चाहिए होगा इसलिए कम कॉंटिटी में सॉल्ट हम लोग यहाँ पर आट करेंगे फिर हम लोग यहाँ पर ओरिगानो डाल रहे हैं ओरिगानो इस कम्प्लीटल ओप्शनल मैंने चिकन को ओवरनाइट छोड़ दिया था मसालों के साथ अब हम लोग इसका कोटिंग बना रहे हैं लोग बना रहे हैं झाल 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 तो देखिये हम लोगों का केव सी स्टाइल क्रिस्पी फ्राइड चिकन बन के रेडी हो गया है और ये एक दम केव सी चिकन की तरह ही बाहर से क्रांची और अंदर से बहुत ही जूसी बना है झाल झाल